Hello everyone and welcome my YouTube channel Narendra classes. आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे हाल ही में A F C A T two slash दो हज़ार इक्कीस air force common admission test के द्वारा एक वैकेंसी नोटिस जारी किया गया है। इनमें जो टोटल post रहने वाली ये हैं थ्री हंड्रेड थर्टी फोर। तो आज की इस वीडियो में हम सभी जानने वाले हैं ये जो आपकी टोटल पोस्टें हैं इनमें एज आपकी क्या होनी चाहिए, Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा और ऑनलाइन आवेदन कब से आप प्रारंभ करेंगे। ओके, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे आपकी जो एनसीसी स्पेशल वैकेंसी रहने वाली है उनकी Eligibility क्या होगी। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन अपडेट आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुंच सके और साथ ही साथ आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो बात करते हैं Indian air force vacancy का जो इम्पोर्टेंट डेट्स है, यानी आप ऑनलाइन आवेदन कब से आरंभ करेंगे, तो ये करेंगे आप एक छः दो हज़ार इक्कीस से। और जो आपकी लास्ट डेट रहने वाली है ये तीस छः दो हज़ार इक्कीस, यानी एक महीने के पास नियर अबाउट आपके पास टाइम है, आप सभी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं यदि एलिजिबल यानी अप्लीकेबल हैं। बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की, तो जो एप्लीकेशन फ़ी आपकी रहने वाली है ये आपका A F C A T entry only के लिए, केवल A F C A T E यानी air force common admission test के लिए दो सौ पचास रुपये होगी। और जो आपका पेमेंट मोड होगा ये ऑनलाइन होगा। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की, तो ये जो एज लिमिट होगी आप सभी की ये होगी फ्लाइंग ब्रांच के लिए बीस से चौबीस साल के बीच में होनी चाहिए। बात करते हैं ग्राउंड ड्यूटी के लिए, तो ये बीस से छब्बीस साल के बीच में होनी चाहिए। बात कर लेते हैं A F C A T यानी वैकेंसी की, मैंने आपको वीडियो के जो स्टार्टिंग में ही बताया ये तीन सौ चौंतीस post रहने वाली हैं। तो A F C A T eligibility हम जानेंगे इसकी, तो Eligibility है आपकी फ्लाइंग के लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए, कोई भी आपका सब्जेक्ट हो ये मायने नहीं रखता। और बात करते हैं साथ ही साथ टेन प्लस टू आपका फिजिक्स और मैथमेटिक्स से होना चाहिए, और साथ ही साथ आपका बीई यानी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या तो बीटेक आपके पास कोर्स होना चाहिए, इन दोनों में से एक, तभी आप फ्लाइंग में अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, बात कर लेते हैं इसी फ्लाइंग में जो आपकी ये जो फ्लाइंग है ना, तो फ्लाइंग में ही आपकी जो वैकेंसियाँ हैं, पहली है एनसीसी स्पेशल एंट्री के लिए, तो इसकी जो टोटल पोस्टें हैं वो टेन परसेंट ऑफ सीट यानी जितनी सीटें हैं उनका टेन परसेंट आपका एनसीसी स्पेशल एंट्री के लिए होगा। तो नेक्स्ट है आपका मेट्रोलॉजी एंट्री, तो ये मेट्रोलॉजी एंट्री के लिए इसमें आया आपका क्या है, पीसी के लिए आपकी सिक्स वैकेंसी है, एसएससी के लिए आपकी ट्वेंटी टू, यानी आपकी टोटल वैकेंसी है ट्वेंटी एट। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट हम ब्रांच वाइज देखेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे A F C A T entry, तो ब्रांच आपका जो फ्लाइंग ब्रांच है इसमें आपकी टोटल वैकेंसी नाइन्टी सिक्स है।
ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल के लिए इसमें आपकी वैकेंसी हम सभी देख लेंगे। एई के लिए पीसी की आपकी ट्वेंटी है, एसएससी की सेवेंटी एट है। और हम बात करें पीसी की, इसमें एईएम में तो एट है, एसएससी की थर्टी वन है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो ये आपकी जो इसमें आपकी कितनी हो जाएंगी, इसमें आपकी हो जाएंगी एट्टी एट हो जाएंगी और इसमें आपकी कितनी हो जाएंगी, थर्टी नाइन हो जाएंगी। तो ने ग्राउंड ड्यूटी की बात करें नॉन टेक्निकल की, तो नॉन टेक्निकल में आपका क्या होगा, इसमें आपकी फिफ्टी टू है एडमिन में, ई डी एन में आपकी कितनी है, ट्वेंटी वन है। अब बात कर लेते हैं ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल की। तो अभी आपने हम आपको हमने जो बताया ये बताया है हमने किसके लिए, ये बताया हमने आपको A F C T entry के लिए। अब बात कर लेते हैं हम सभी, ये जो बात करेंगे हम ये ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल के लिए। तो ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल के लिए आप सभी का क्या होना चाहिए, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। तो ये इसमें आपका क्या हो जाएगा, कक्षा बारह पास आउट होना चाहिए, कम से कम साठ परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, फिजिक्स और मैथ्स से होना चाहिए, और साथ ही साथ कम से कम चार साल का ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए, पीजी डिग्री इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी, यानी आपके पास जो पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए वो इंजीनियरिंग से होना चाहिए या तो टेक्नोलॉजी से होना चाहिए, तब आप ये जो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स में भर सकते हैं, यानी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग मैकेनिकल। तो इसमें आपका कैंडिडेट को मतलब जो भी व्यक्ति आवेदन करेगा उसके लिए क्या होना चाहिए, साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए each in physics and mathematics, यानी फिजिक्स और मैथ दोनों में, एट लेवल टेन प्लस टू, यानी कक्षा बारह में चार साल का आपके पास इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी या तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग या तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग या तो एना एरा एना ए, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग या तो आप इसी के बराबर कोई डिग्री होनी चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट हम सभी देख लेते हैं। तो आपका नेक्स्ट है ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल के लिए। तो इसमें आपका है जो ये है आपका ग्रेड एडमिनिस्ट्रेशन एंड लॉजिस्टिक्स। तो इसमें आपका क्या होगा, जो आपकी Eligibility यानी क्राइटेरिया होगा, bachelor degree in any stream with, यानी आपका जो बी ए आपका बी कॉम कुछ भी यानी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ये कम से कम आपका क्या होना चाहिए, साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए इसमें। बात कर लेते हैं फिजिकल Eligibility की, तो हाइट आपकी एक सत्तावन यानी एक, एक अट्ठावन के आसपास होनी चाहिए ये सेंटीमीटर में, और फीमेल का एक बावन सेंटीमीटर है, तब भी आप सभी आवेदन कर सकते हैं, ये नॉन टेक्निकल का होगा। बात कर लेते हैं अकाउंट्स के लिए, तो अकाउंट्स इसी में आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए in commerce with at least, यानी कम से कम साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए कॉमर्स में आपके।
ग्रेजुएशन में। अब फिजिकल Eligibility की बात करें तो ये आपका एक सत्तावन दशमलव पाँच होना चाहिए सेंटीमीटर और साथ ही साथ फीमेल के लिए एक बावन होना चाहिए। बात कर लेते हैं एजुकेशन की। अगर आप एजुकेशन में भर रहे हैं यानी रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो इसमें आपका एमबीए या एमसीए या एमए या एमएससी डिग्री होनी चाहिए कम से कम पचास मार्क्स परसेंट मार्क्स के साथ में। और बात करें फिजिकल Eligibility के तो ये कम से कम आपकी हाइट मेल की होनी चाहिए एक सत्तावन दशमलव पाँच और साथ ही साथ फीमेल की आपकी होनी चाहिए एक बावन सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आपका जो ग्रेड है मतलब वो है मेट्रोलॉजी, तो इसमें आपका क्या होना चाहिए, मास्टर डिग्री यानी एमए आपका होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से और मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से होना चाहिए ये मेट्रोलॉजी के लिए। नेक्स्ट है आपका एनसीसी स्पेशल एंट्री, तो ये इसमें जो है आपका, ये आपका फ्लाइंग का इसमें होना चाहिए एनसीसी एयर विंग सीनियर यानी आपका जो सी सर्टिफिकेट होना चाहिए किसके, एनसीसी का, एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होना चाहिए ये फ्लाइंग के लिए। फ्लाइंग ब्रांच Eligibility यानी आपका जो फ्लाइंग ब्रांच Eligibility हमने आपको बताया वो भी साथ साथ होना चाहिए, ये किसके लिए, फ्लाइंग के लिए जो एनसीसी स्पेशल एंट्री है। हम बता देते हैं आप सभी को, यहाँ मैंने आपको बताया है ना आपका क्या होना चाहिए फ्लाइंग ब्रांच के लिए, मैंने आपको Eligibility बताई है, तो फ्लाइंग ब्रांच के लिए आप Eligibility देख सकते हैं, एकदम स्टार्ट में मैंने आपको बताया है ये फ्लाइंग ब्रांच के लिए। कहाँ गया, मैं दिखा रहा हूँ आप सभी को, एक सेकंड वेट। हाँ, ये फ्लाइंग ब्रांच के लिए Eligibility मैंने आपको वीडियो को स्टार्ट में बताया ना, बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, साथ ही साथ आपको कक्षा बारह में फिजिक्स और मैथमेटिक्स होनी चाहिए। और बात करते हैं बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए या तो आप बीटेक कोर्स आपके पास होना चाहिए, तब आप सभी ये जो आपकी एनसीसी स्पेशल की वैकेंसी है आप सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं, ये फ्लाइंग वाली। तो आप सभी को वीडियो में कोई भी डाउट लगे तो आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और मैं आप सभी को जो जहाँ से आवेदन करना है यानी ऑनलाइन आवेदन करना है उसकी जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, और साथ ही साथ मैं आप सभी को इसकी नोटिफिकेशन की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप सभी आराम से अच्छे तरीके से देख सकते हैं। यदि कोई बाद में डाउट हो तो आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Okay friends, thank you for watching me, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।